अमस्कार भिलवारा लोकवाणी में आप सभी का स्वागत है जिसको लेकि यह कहना चाहेंगे कि यह तरह से तहवार होता है साल में जो करवा चोट आती है और सुबह से तैयारे उने लग जाती है सीच की और आज वास्ता में हमारे लिए बहुत खुशी का दिन है चोट माताय का वर्त करके स्वागन अपने स्वाग की लंबी आयू के लि मैं तो में तरब से यह कहना चाहूंगी कि है चोट माता सभी बहनों को खुश रखो स्वस्त रखो मस्त रखो सभी का स्वाग अमर रहो और जो यह मामारी यह कोराना बीमारी यह चोट माता इसको जरूर आप नश्ट करो पहले तो बड़े नॉर्मल तरीके से यह तेवार बनता था और आज की जनरेशन की बारे में यह दि मैं बात करूं तो सुबह से इसकी तयारे चलने लग जाती है जैसे कि आप मानो तो दो दिल पहले से मेंदी लगाना और खुब अचे से मेकप करना पालर जाना और पहले की जैसे ओड़ते चलनी में नहीं देखती थी अपने सुआख को अब तो यह हो गया कि एक दिन पहले चलनी का डेकॉरेशन किया जाता है करवे का डेकॉरेशन किया जाता है तो अब पहले से एक नॉर्मल तरीके से होता था आज की युग में या आज की जर्मेशन के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगी कि यह होता है कि 10 दिन पहले से तैयार्या चल जाती है कि कौनसा ड्राइस पहनना है किस तरीके से तैयार होना है किस तरीके से अपनी चलनी का डेकॉरेशन करना है और यह होने लग गया कि मेर विए जमन आगया और अच्छे वर दे साथ में रूती और अच्छी लगती है फोटो कीशते हैं कुल मिला करके बहुत अंच्छाइ करने को मिलता है अब तो जैन्स में आदमी करते हैं इसे अपन यहीं नहीं कह सकते हैं सालबर में जो बरत आते हैं यह तो एक तहवार हो गया एक तरह से इसलिए करवाचो तहवार ही हम सब के लिए और बहुत खुशी होती है आज के दिन और सबसे बड़ी इंपोर्डेंट आपको बात बताना चाहूंगी कि डेली भूका नहीं राज आता है आज पता नहीं यह देली क्या शक्ति देती है कि सुबह से लेके शाम तक आप पानी भी नहीं पीओ तो आपके चेरे में वो ही सुआग का नूर रहता है कि चमक इतनी रहती है कि आपको को यह नहीं सकता है कि आपने सुवे से कुछ खाया नहीं है पती के लिए पती मिलो जो इस जनम में मिला है और मैं तो यह काऊंगी सब अपनी पतियों से बहुत जादा खुश है और इसका आपको सबूत भी देना चाहूंगी सब के चेरे पर निखार देख लो आप नव पिडी को क्या संदेज देना चाहेंगे इस पर उपर यही देना चाहते है कि अपने परिवार को और बचे को और अपने पती को सब को अच्छे रखें और खुश रखें और अच्छी बात यही है लंबी उमर उनके वहारे साथ है अने वाली जो बहुने रहती है या बेटिया माँन लो जो और पिर और कहीं से भी यहा अती है कहने का मतलब यह है कि आज जो हम इकटा बस यह है कि हम आज इतनी बहुनगे इकटा हूई है उससे तो एक ही सीख जा रही है कि Person तेवार सबके साथ में मनाने में मज़ा आता है वो अखेले में नहीं आता है इसलिए सब यही है कि एक दूसरे से मिलके हिल मिलके यह तेवार बनाओ और सासो और बहु और बैटी कैसी रहो स्टे अपडेटेड ओल्वेज विद भिलवाडा लोगपानी न्यूज आप हम लाते हैं ब्रेकिंग न्यूज आपके लिए हर दिन कभी भी कहीं भी देखे ताजा खबरे आपके मुबाइल पर देखे न्यूज वीडियो किसी भी टाइं हमारे साथ जुड़े रहे और डाउनलोड करें बिलवाडा लोगपानी आप अवेलेबल ओन प्लेज स्टोर डाउनलोड नाओ और सब्सक्राइब करना ना भूले आपका अपना बिलवाडा लोगपानी यूट्यूब चैनल